नमस्कार, BKC GURU CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे FLN worksheet class third maths सप्ताह पंद्रह। सिमरन ने अपने घर में लगे बिजली के मीटर को पढ़ा। पिछले महीने मीटर में 403 यूनिट था, इस महीने 523 यूनिट हो गया है। उसने एक महीने में कितनी बिजली का इस्तेमाल किया? तो बिजली के मीटर में जैसे जैसे हम बिजली जलाते जाते हैं उसकी यूनिट बढ़ते जाती हैं, बढ़ते जाती हैं। तो पिछले महीने जो था वो 403 यूनिट था और इस महीने जब बढ़कर कितना हो गया, 523 यूनिट हो गया। तो उसने एक महीने में कितना बिजली का इस्तेमाल किया? तो अभी जो बढ़कर हुआ है उसमें से पूर्व माह का घटा देंगे। तो ये तीन में से तीन गया तो शून्य आया, दो में से शून्य गया तो दो आया, पाँच में से चार गया तो एक आया। तो सीधे उत्तर क्या प्राप्त हो जाएगा, उसने एक महीने में 120 यूनिट बिजली का इस्तेमाल किया। उसने एक महीने में, एक महीने में 120 यूनिट बिजली का इस्तेमाल किया, बिजली का इस्तेमाल किया। इस तरह से बच्चों हमें इन इबारती सवालों को हल करना है। दूसरा सवाल, तीसरा सवाल आपको स्वयं करना है। दिवस दो में देखिए, डेविड के पिताजी उसके जन्मदिन पर पचासी टॉफ़ियाँ लाए। डेविड ने अपने विद्यालय में 45 टॉफ़ियाँ लड़कियों को और 40 टॉफ़ियाँ लड़कों को बांट दी। बताइए अब डेविड के पास कुल कितनी टॉफ़ियाँ बची? तो देखिए, पिताजी द्वारा लाई गई टॉफ़ियाँ कितनी हैं? पिताजी द्वारा लाई गई टॉफ़ी, टॉफ़ियाँ कितनी हैं? पचासी हैं। पचासी टॉफ़ी लाए थे। डेविड द्वारा बांटी गई टॉफ़ियाँ, डेविड द्वारा बांटी गई टॉफ़ियाँ कितनी हैं? पहले उसने बालिकाओं को, लड़कियों को 45 बांट दिया और लड़कों को 40 बांट दिया। कुल कितनी बच गई, बट गई? पाँच और ये आठ, पचासी हो गया। पचासी टॉफ़ियाँ मिली थी, पचासी टॉफ़ियाँ बांट दी गई। तो अब डेविड के पास कितनी टॉफ़ियाँ बची? डेविड के पास शेष टॉफ़ियाँ, डेविड के पास शेष टॉफ़ियाँ कितनी हो जाएंगी? पचासी ऋण पचासी बराबर शून्य, तो ये आ जाएगा शून्य आंसर। इसी प्रकार बच्चों ये दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न आपको स्वयं हल करना है। दिवस तीन में समझते हैं लेने देने का खेल। एक शिक्षक अपने विद्यालय में यह पता लगाता है कि बच्चों को कौन सी मिठाई पसंद है। क्या होता है सर्वे? बच्चों में पहले लड़कियां, तिरासी लड़कियों को लड्डू पसंद है, 136 लड़कियों को बर्फ़ी पसंद है। कुल कितने लड़कियों को मिठाई पसंद है कैसे पता चलेगा? 136 में हम इस तिरासी को जोड़ देंगे तो छः और तीन हो जाएगा नौ और आठ और तीन हो जाएगा ग्यारह की एक, हासिल का एक, एक और एक हो जाएगा दो। कुल 219 लड़कियों को लड्डू और बर्फ़ी अर्थात मिठाई पसंद है। कुल 219 लड़कियों को मिठाई पसंद है। लड़के देखिए, लड़के हमारे पास हैं बहत्तर लड़के और 142 लड़कों, बहत्तर लड़कों को लड्डू पसंद है, 142 लड़कों को बर्फ़ी पसंद है। कुल ये हो जाएगा दो और दो चार, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह की एक, हासिल का एक, एक और एक दो, दो सौ चौदह लड़कों को मिठाई पसंद है। अब ये दोनों की संख्या को हम जोड़ देंगे तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि कुल कितने बच्चे हैं। नौ और चार तेरह की तीन, हासिल का एक, दो और एक हो जाएगा तीन और दो और दो हो गया चार। कुल 433 बच्चे हैं जिन्हें मिठाई पसंद है। अब देखते हैं कि कितने लड़के लड़कियां को लड्डू पसंद है। केवल लड्डू पसंद वाले कितने हैं यहाँ? तीन, दो, पाँच और आठ और सात पंद्रह, तो ये हो गया 155 लड़के लड़कियां लड्डू पसंद कर रहे हैं। कितनी लड़कियां और लड़के बर्फ़ी पसंद कर रहे हैं? तो देखिए छः और दो हो गया आठ, चार और तीन हो गया सात, एक और एक हो गया दो। दो सौ अठहत्तर लड़के लड़कियों को बर्फ़ी पसंद है। कुल लड्डू पसंद करने वाले और कुल बर्फ़ी पसंद करने वालों की कुल संख्या है 433। आप देखिए हम यहाँ पर हल करेंगे, कितने ऐसे बच्चे हैं जो लड्डू पसंद करते हैं, कुल बच्चों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर देखिए 155 है। 155 बच्चे ऐसे हैं जो लड्डू पसंद करते हैं। फिर देखिए कितने ऐसे बच्चे हैं जो बर्फ़ी पसंद करते हैं, तो कितने हैं? 278 बच्चे ऐसे हैं जो बर्फ़ी पसंद कर रहे हैं।
विद्यालय में कुल कितने बच्चे हैं? विद्यालय में कुल 433 बच्चे हैं। आगे है, लड़के एवं लड़कियों में से किसकी संख्या अधिक है और कितनी अधिक है? देखिए लड़कियां जो हैं 219 हैं, लड़के 214 हैं, तो 219 अधिक है तो लड़कियों की संख्या अधिक है। सबसे पहले क्या लिखेंगे? लड़कियों की संख्या की संख्या अधिक है। कितनी अधिक है? तो कितनी अधिक है कैसे पता चलेगा? 219 है लड़कियां और 214 हैं लड़के, तो 214 घटा देंगे 219 में से, तो ये हो जाएगा पाँच। पाँच अधिक है। कितनी लड़कियां अधिक हैं? पाँच लड़कियां अधिक हैं। आगे है, लड्डू पसंद करने वाले बच्चों की संख्या बर्फ़ी पसंद करने वाले बच्चों से कितनी कम है? लड्डू पसंद करने वाले देखो कितने हैं, 155 हैं, और बर्फ़ी पसंद करने वाले 278 हैं, तो कितने कम हैं? तो 278 में से हमें 155 को घटा देना है। तो लड्डू पसंद करने वाले बच्चे हैं 155, बर्फ़ी पसंद करने वाले 278। ये देखिए, तो हमें पता चल जाएगा कि कितने कम हैं लड्डू पसंद करने वाले बच्चे। तो आठ में से पाँच गया तो तीन, सात में से पाँच गया तो दो, और दो में से एक गया तो एक। एक सौ तेईस बच्चे लड्डू पसंद करने वाले कम हैं। आगे है दूसरा प्रश्न जो कि आपको स्वयं करना है बच्चों। आगे सप्ताह चार लेते हैं, जोड़ी बनाइए। अब हमें जोड़ी बनाना है। देखिए किस तरह से जोड़ी बनाना है। यहाँ पर हमें 405 धन तेईस दिया हुआ है, तो पाँच में तीन जोड़ेंगे तो आठ, दो का दो और चार, चार सौ अट्ठाईस। तो चार सौ अट्ठाईस की चाबी कौन सी है? ये है 428 की चाबी, इसे मिला देंगे। इसी प्रकार इन तीनों सवालों को आपको हल करना है। जो भी उत्तर आएगा उस संबंधित चाबी से उसे मिला देना है। आगे है पाठ्यपुस्तक गणित का जादू कक्षा तीन के पृष्ठ क्रमांक चौरासी पर दी गई गतिविधि के प्रश्नों को कक्षा में हल करवाएं। तो उन प्रश्नों को आपको बच्चों हल करके देखना है। आगे है दिवस पाँच, मन ही मन गणित। दिए गए उदाहरण को समझकर निम्न प्रश्नों को हल कीजिए। देखिए क्या है उदाहरण।
तिरपन धन सैंतीस। तिरपन और सैंतीस को हम कैसे जोड़ेंगे? तो देखिए, पहले तिरपन का विस्तारित रूप लिख दिया, पचास धन तीन, फिर सैंतीस का विस्तारित रूप लिख दिया, तीस धन सात। फिर देखिए, ये दहाई दहाई वाले अंकों को जोड़ देंगे तो पचास और तीस हो गया अस्सी, और तीन और इकाई इकाई वाले अंक क्या है, तीन और सात, तीन और सात हो गया दस, और अस्सी और दस को जब हम जोड़ेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, नब्बे। इसी प्रकार यदि हमें नब्बे में से सैंतीस घटाना है तो नब्बे तो इसी रूप में है, लेकिन सैंतीस को हम क्या लिख देंगे, ऋण तीस ऋण सात, दो भागों में तोड़ लिया। तो देखिए नब्बे में से तीस जैसे ही घटेगा तो कितना आ जाएगा, साठ, और उसमें से फिर इस सात को घटा देंगे तो प्राप्त होगा तिरपन। इसी तरह से हमें इस सवाल को भी हल करना है, नीचे के इन दोनों सवालों को हल करना है। यहाँ पर दिया हुआ है ना बच्चों, नब्बे ऋण सैंतीस बराबर तिरपन और नब तिरपन धन सैंतीस बराबर नब्बे। इसे इस तरह से हल करना है आपको। ये कुल तीन सवाल आपको हल करना है। छठवां प्रश्न देखते हैं। कुल पाँच सौ चौंसठ किलोमीटर दूरी में से 312 किलोमीटर दूरी तय कर लेने के पश्चात कितनी दूरी शेष बचती है? तो कुल में से 312 तय हो गई, तो शेष दूरी क्या हो जाएगी, पाँच सौ चौंसठ में से कितना चल चुके हम, 312 चल चुके, तो शेष दूरी क्या हो जाएगी, यहाँ आ जाएगा शेष दूरी कितनी होगी। चलिए घटाते हैं, चार में से दो गया तो यहाँ आ जाएगा दो, छः में से एक गया तो यहाँ आ गया पाँच, और पाँच में से तीन गया तो यहाँ आया दो, दो सौ बावन किलोमीटर इतनी दूरी चलना शेष है। इसी प्रकार प्रश्न क्रमांक दूसरा, तीसरा, चौथा आपको स्वयं करना है। आगे देखते हैं, जोड़ का उपयोग करके खानों में छूटी हुई संख्या भरिए। तो देखिए सबसे पहले हमें शून्य में ऐसा क्या जोड़ेंगे तो छः आ जाएगा, शून्य में छः जोड़ने पर छः आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम किसमें आठ जोड़ेंगे तो दो आ जाएगा। तो देखो चार में हम यदि आठ जोड़ेंगे तो बारह होगा और बारह की दो हो जाएगी, है ना, और हासिल का एक हो जाएगा। तो छः और दो आठ और ये हासिल का एक मिलकर हो गया नौ, नौ सौ छब्बीस। इस तरह से हम संख्याओं को जोड़कर जो डिब्बे दिए गए हैं खाली उनको भर सकते हैं। ये छठवां प्रश्न आपको स्वयं करना है बच्चों। इसी प्रकार घटाव का उपयोग करके खानों में छूटी हुई संख्या लिखना है। तो देखिए हम यहाँ पर आठ में से घटाते हैं यहाँ कुछ नहीं है नीचे, इसका मतलब हम कोई भी संख्या यहाँ पर घटा सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर चार घटाते हैं तो यहाँ पर क्या प्राप्त होगा, चार प्राप्त होगा। अब देखिए कि कौन सी संख्या में से चार घटाने पर आठ प्राप्त होगा, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं दो और एक यहाँ से उधार आएगा बारह, बारह में से चार गए तो बचेगा आठ। अब चूंकि यहाँ बचा है सात, सात में से क्या घटाने पर चार प्राप्त होगा, सात में से तीन घटाने पर चार प्राप्त होगा। इसी प्रकार इस नीचे के सवाल को बच्चों आपको स्वयं हल करना है। एक सीएम राइज विद्यालय में गणित के शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों के खाने में पसंद की सूची तैयार की गई है। उसी प्रकार का सवाल है जो मैंने पीछे किया। लड़के 126 मिठाई पसंद करते हैं, 124 नमकीन पसंद करते हैं। लड़कियां 150 लड़कियां मिठाई पसंद करती हैं, 180 लड़कियां नमकीन पसंद करती हैं। इस तरह का सवाल हमने बच्चों ऊपर किया है, उसी के आधार पर आपको इस प्रश्न को भी हल करना है। आगे है, नीचे दिए गए प्रश्नों में रिक्त स्थान भरिए जिसमें कि घेरे की संख्याओं का योग चौकोर बॉक्स की संख्या के बराबर हो। देखिए, घेरे की संख्याओं का योग चौकोर बॉक्स की संख्या के बराबर हो, तो 101 में क्या जोड़ें कि 120 प्राप्त हो। तो मैंने आपको बताया है कि 120 में से ही हमको 101 को घटा देना है, हमें क्या प्राप्त होगा, 19 प्राप्त होगा। तो यहाँ पर आ जाएगा 19। 101 और 19 मिलकर ही 120 होता है। फिर देखिए यहाँ पर 215 और 185 दोनों को जब हम जोड़ देंगे तो क्या प्राप्त होगा, पाँच और पाँच दस की शून्य हासिल का एक, नौ और एक दस की शून्य हासिल का एक, तीन और एक चार सौ, तो यहाँ पर हो जाएगा चार सौ। तो बच्चों आज की यह क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।